नमस्ते, आज हम आपको घी गवार, गवार पाठा, कुंवार पाठा, एलोवेरा के बारे में बताएंगे। ये ये एलोवेरा का रूट है, इसका मूल है। मूल की छाल को दूर करके अंदर से जो बीज निकलता है गर्भ, उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके छाए पर सुखा ले। सुखाने के बाद उसका चूर्ण पाउडर कर ले, फिर दवा में इस्तेमाल करना चाहिए। एलोवेरा का नेटिव उत्तरी अफ्रीका माना जाता है। ये लगभग 275 प्रकार की होती है। अब इसका पर्ण की बात करें तो पर्ण 1 से 2 फीट लंबा, 1 से 3 इंच की चौड़ाई वाला, पर्ण की दोनों साइड पर, दोनों किनारे पर कांटे होते हैं और अंत में ये पॉइंटेड होता है। पर्ण अंदर से गाढ़ा, चिकासयुक्त रस वाला और घी के समान लुआबदार होता है। रस का रंग सफ़ेद, पीला और हल्का रेड हो सकता है। पर्ण को काटने से जो पीला रस निकलता है उसे कुमारी सार कहते हैं। अब इसके पुष्प फ्लावर की बात करें तो छोड़ के बीच में से एक डंडी निकलकर गर्मी की ऋतु के अंत तक उसमें फूल आ जाते हैं, जो बाहर से नारंगी और अंदर से पीले होते हैं। यह फूल सुगंध में उग्र और स्वाद में मधुर होता है। इस डंडी और उनमें लगे फूल का आप अचार बना सकते हो। ये अचार यकृत लीवर रोग में बहुत फायदेमंद है। अब इसका फ्रूट फल की बात करें तो ये लंबगोल 3 पड वाले, उनके अंदर थोड़े 3 पंख वाले बीज होते हैं। एलोवेरा का रस मधुर, कट्टू और कड़वास वाला होता है। इसका गुणधर्म ये उष्ण, क्षारक, वातहर, कफघ्न, त्रिदोष, त्रिदोषहर, रसायन, मधुर, बलकारक और ये धातुवर्धक है। रसशास्त्र, इंडियन अल्केमी यानी आज का कीमियागिरी, ये एलोवेरा घी गवार के बगैर अधूरा है। मेरे ख्याल से इसके बगैर आधे से ज़्यादा प्रयोग नहीं हो सकते। ये पारे यानी कि मर्क्यूरी को कायम करने वाली रसयुक्त वनस्पति है।
ये जो आप देख रहे हो, ये एलोवेरा के बीच में से निकली हुई डंडी, उसके ऊपर पुष्प फल लगे हुए होते हैं। हाँ, तो हम बात कर रहे थे इसके रस में से इलिया, गुजराती में एड़ियो, एलिया, एलवा, जिसे एलोवेरा का घन स्वरूप कहते हैं। ये बनाने की विधि कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले पर्ण को उबाल के उसका कांटा में से अंग रस को सुखा के एलवा या एलियक बनता है। एलियामा या एलवा के अंदर एलोइज नामक ग्लूकोसाइड होता है। अलोइमोडिन, राल, गैलिक एसिड और सुगंधित तेल भी होता है। एलोवेरा का उपयोग शैम्पू की बनावट में, सौंदर्य प्रसाधन की बनावट में, गोदंती भस्म के उपयोग में, शंख भस्म, शुक्ति भस्म, अभ्रक भस्म, इनके अलावा कई भस्मों की बनावट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अलग-अलग भाषाओं में इसका नाम इस प्रकार है। गुजराती में कुंवार पाठू, हिंदी में घी गुआर, घी कुआर, कुआर पाठा और गवार पाठा है। मराठी में उसे कोरफड, कोरकांटा, कुमारी और घी कुमारी के नाम से जानते हैं। संस्कृत में कुमारी, गृह कन्या, द्रुत कुमारिका और शाह के नाम से जानते हैं। पंजाबी में कुंवर गंदल, चिरुली, लोथीरस, अरबी में उसे सब्बारत के नाम से जानते हैं। इंग्लिश में येलो प्लांट या इंडियन एलोवेरा के नाम से जाना जाता है और उसका शास्त्रीय नाम है अलाई इंडिका। एलोवेरा की कुछ प्रमुख बनावट इस प्रकार है। चंद्रोदय, मकरध्वज, आंत्रशोषांतक रस, मुक्ता पंचामृत, कुमार कल्याण रस और रस चिंतामणि। अब इसके बहुत सारे उपयोगों के बारे में अगले वीडियो में बताएंगे, तो अगले वीडियो की प्रतीक्षा करें। जी धन्यवाद।